नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel IndiadhirajSingh ke Stocks में। बाजार में भयंकर गिरावट दिख रही है दोस्तों। इंडाइसिस में लगभग 2.5% से 4% की गिरावट है और सबसे ज़्यादा जो टूटा है निफ्टी बैंक टूटा है दोस्तों। बैंकिंग Stocks काफ़ी टूटे हैं और गिरने का कारण ये है कि कोरोना का दूसरा वेव आना और लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है कुछ राज्यों में, महाराष्ट्र में एक तरह, तो इसके वजह से और गिरावट है और ये इफेक्ट आने वाले क्वार्टर में दिखेगा, Q1 में दिखेगा दोस्तों। और Q4 का रिजल्ट एक तरह से ठीक ठाक आना चाहिए, तो मार्केट एक तरह से जंप भी करता हुआ दिखेगा जैसे कि पिछली बार दिखा था, बट ये कि प्रेशर बना रहेगा। और ये मार्च के महीने से इस तरह की खबरें भी आ रही थी और मार्च के महीने में जो रेजिस्टेंस बना हुआ था लगभग मान के चलिए 15,200, 15,200, 15,300 के आसपास से गिरावट हो रही थी और प्रेशर बना हुआ था बाजार में। तो उसी तरह से अप्रैल में हो सकता है और जंप भी करता हुआ दिखेगा, एक बड़ा जंप भी आ सकता है। आज ये 14,500 से नीचे की तरफ क्लोज होता है तो इसमें और गिरावट रह सकती है, बट इस गिरावट में एक तरह से मौका देखना चाहिए और जो अभी गिर रहे हैं अपने अनुसार देख सकते हैं, पार्ट में खरीदने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे कि अगर कोई 1 लाख रुपया लगा रहा है या 10 लाख रुपया लगा रहा है तो पार्ट में खरीदने की, जोश में एकदम से हीरो बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी क्या है कि कोरोना का जो दूसरा वेव है थोड़ा सा पिकअप कर सकता है अप्रैल में। और ये SBI की भी रिपोर्ट है और अमेरिकन एक साइंटिस्ट हैं, उन्होंने भी कहा है कि अगले 2 हफ्ते में पूरी दुनिया में कोरोना का जो है सेकंड वेव बढ़ता हुआ दिख सकता है। तो इस तरह की खबरें आ रही हैं अभी। जो अभी क्या है कि लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई, Q1 के रिजल्ट में थोड़ा सा इफेक्ट पड़ सकता है, तो इससे पहले एक मार्केट में गिरावट की संभावना रहेगी और वो एक तरह से दिख भी रहा है। देखिए अब मार्च के महीने में दिख रहा है, अप्रैल का ये फर्स्ट वीक हो गया, तो धीरे धीरे देखना चाहिए, सिचुएशन के हिसाब से आप देख सकते हैं। बट जिन निवेशकों के मन में यह है कि मार्केट क्यों गिर रहा है, तो वजह यह है कि लॉकडाउन और कोरोना का जो दूसरा वेव एक तरह से बढ़ता हुआ दिख रहा है दोस्तों, और पूरी दुनिया में एक तरह से अप्रैल के महीने में पीक में रह सकता है, तो इसकी वजह से बाजार में गिरावट है और वॉलेटाइल रह सकते हैं बाजार। और एक सेक्टर के शेयर ऊपर की तरफ दिख सकते हैं, जैसे IT sector के शेयर ऊपर की तरफ है और फाइनेंशियल Stocks में काफ़ी कमजोरी बनी हुई है। ट्रेडिंग में भी एक तरह से स्टॉप लॉस के द्वारा कारोबार करना चाहिए और जो इन्वेस्टर्स हैं उनको पार्ट में लेने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये इन्फॉर्मेशन थी, कुछ पॉइंट्स थे दोस्तों। आज मार्केट क्यों गिर रही है, तो वजह ये है कि जो लॉकडाउन और कोरोना का दूसरा वेव बढ़ता हुआ दिख रहा है पूरी दुनिया में और इंडिया में भी। तो दोस्तों ये वजह है मार्केट गिर रही है, एक तरह से मौका होना चाहिए ये। और वैक्सीन है, ज़्यादा इसमें फिर पैनिक नहीं होगा मार्केट, बट ये है कि फिर भी जो गिरावट आज दिख रही है जिस तरह से, तो आने वाले समय में थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए। जो निवेशक हैं, जो डे ट्रेड करते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए कारोबार करते हैं, मार्जिन के लिए कारोबार करते हैं, और जो लॉन्ग टर्म के लिए हैं उनके लिए एक तरह से मौका होना चाहिए दोस्तों। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
stock market की जानकारी के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए, लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए, कमेंट करिए।